है कि किताब तो हर किसी के पास में ना, यही Aditya ranjan sir की वीडियो हर कोई देख रहा है, सेलेक्ट हर कोई क्यों नहीं हो रहा? इसीलिए क्योंकि सब कोई देख रहा है। सेलेक्ट वो होगा जिसने अपनी मेहनत खुद की है, ठीक है ना। आपका दोस्त आपका स्टडी मटेरियल से, आपके बैच से, आपका सब कुछ से सिलेक्शन लेके चला जाएगा, आप मुंह देखते रह जाएंगे। कारण सिर्फ उसकी डेडिकेशन होगी। सोर्सेस तो हर किसी के सेम ही है। तो आप लोगों के पास ज़्यादा समय भी नहीं है, अक्टूबर में आप लोगों का प्री का पेपर है, तो आपको तो अभी से अपनी उल्टी गिनती गिनती शुरू कर दो। बोलेंगे कि पढ़ाई करते रहो। देखो बहुत लोग जो हैं वो यहाँ तैयारी कर रहे हैं, हर किसी के सपने हैं दरोगा बनना, कांस्टेबल बनना, या फिर जो है भी अपना ड्रीम जॉब है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना एक तरीके से, या एमईए में पोस्ट हासिल करना, जो भी आपका इच्छा है भाई मेरे, मैं तो बस इतना बोलता हूँ कि मेहनत करिए, सफलता आपको प्राप्त होगी, ठीक है। देश दुनिया को मत देखिए कौन क्या कर रहा है। कई सारे लोग दूसरे को देख के डिमोटिवेट हो जाते हैं और क्या हो जाते हैं, अरे यार वो तो इतना साल से मेहनत कर रहा है, इतना साल से तैयारी कर रहा है, उसका तो नहीं हुआ, हमारा क्या होगा। अरे यार मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ, अभी हाल फिलहाल मैंने एक स्टूडेंट का इंटरव्यू लिया, सोचो उसने अपने दोस्त की सहायता से पता किया कि सीजीएल होता क्या है, ठीक है। दोस्त के सहायता से जानकारी प्राप्त की कि ssc में नौकरी लेते कैसे हैं, क्या पोस्ट होता है। जो स्टडी मटेरियल उसके दोस्त ने फॉलो किया वो उसने पढ़ा, इनफैक्ट अपने दोस्त के बैचेस से उसने पढ़ा, लेकिन अपने दोस्त से ज़्यादा डेडिकेशन दिखाया, ठीक है। अगर उसका दोस्त बोलेगा चल थोड़ा सा घूम कर आते हैं, उसने मना किया नहीं भाई मेरे पास ये जो 45 दिन है 55 दिन है, मैं नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ पढ़ूंगा यहाँ पे। और सिर्फ उतने दिन के अंदर में उसने दौड़ लगाई अपने जीवन की, और उसका दोस्त का नहीं हुआ और उसका सिलेक्शन हो गया। यही फ़र्क है मेरे भाई। इंपॉर्टेंट नहीं है कि किताब तो हर किसी के पास में ना, यही Aditya ranjan sir की वीडियो हर कोई देख रहा है, सेलेक्ट हर कोई क्यों नहीं हो रहा? इसीलिए क्योंकि सब कोई देख रहा है। सेलेक्ट वो होगा जिसने अपनी मेहनत खुद की है, ठीक है ना। आपका दोस्त आपका स्टडी मटेरियल से, आपके बैच से, आपका सब कुछ से सिलेक्शन लेके चला जाएगा, आप मुंह देखते रह जाएंगे। कारण सिर्फ उसकी डेडिकेशन होगी। सोर्सेस तो हर किसी के सेम ही है, ठीक है ना। जब प्री का पेपर बीतता है ना और जब मेंस का समय आता है ना, उस समय इंसान को एक सेकंड भी अपना वेस्ट नहीं करना चाहिए। निकल गया प्री तो आग लगा दो, ये समझ लो। प्री का पेपर जिस दिन से देकर आए उस दिन से तो पूरी दुनिया पलट दो। और इनफैक्ट अब तो आप लोगों के पास ज़्यादा समय भी नहीं है, अक्टूबर में आप लोगों का प्री का पेपर है, तो आपको तो अभी से अपनी उल्टी गिनती गिनती शुरू कर दो, ठीक है। मैं जैसे अपने रूम में स्टडी टेबल में लगा लेता था लिख के, यहाँ पर 90 दिन है, 90, 89, 88, 87 ऐसे कर करके एक एक दिन बीतेगा, मैं एक एक दिन काटते चला जाऊंगा वहाँ पर। अगर मेरे पास अभी हो कभी फ़ोटो तो मैं ज़रूर शेयर करूँगा आप लोगों के साथ में। वो कांस्टेंट एक रिमाइंडर देते रहेगा, देख ले बेटा कितना दिन बचा हुआ है, ज़रा एक नज़र तुम उठा के देख लो यहाँ पर। तो वो एक रिमाइंडर बहुत बड़ा होता है। आप लोगों की दिक्कत ये है कि जब पेपर करीब में आता है तो आत्मा जागती है आपकी। अगर वो आत्मा थोड़ी पहले जाग जाए ना तो 24 के जगह 25 में ना होके 24 में ही सिलेक्शन हो जाएगा। तो आत्मा को जगाओ थोड़ा, ठीक है। बाकी तो मेहनत करो ही। कंटेंट में हमारे तरफ से कोई कमी है नहीं। ब्रह्मास्त्र जैसे फार्मूला बुक आपके पास में है, बैच आपके पास में है, हम खुद आपके पास में हैं, आपके साथ में हैं, आपके बगल में हैं, ठीक है। आपके कंधे पे अपना हाथ रखे हुए हैं, बस आप पढ़िए, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे अगली वीडियो में। आज के लिए दोस्तों इतना ही। अच्छे से पढ़ाई करिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, ध्यान रखिए। Love you all, take care, bye, thank you.